हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ठीक है, आज हम जो है वो बात करने वाले हैं जो छत्तीसगढ़ में जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में वैकेंसी निकली है जेई और डाटा एंट्री ऑपरेटर की, तो इसका जो है वो सारा डिटेल जो है वो ऑफिशियल वेबसाइट पर इसके आ गई है। ठीक है, मैं तब तक वीडियो नहीं बनाता जब तक कि ऑफिशियल वेबसाइट पर जब तक NOTIFICATION नहीं आ जाए। तो अभी जो है वो ऑफिशियल वेबसाइट पर NOTIFICATION आ गया है। तो इसका क्या सिलेबस रहेगा, कितने पोस्ट हैं, ठीक है, जेई के लिए कितने पोस्ट हैं, डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए कितने पोस्ट हैं, क्वालिफिकेशन क्या है, ठीक है, एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, सिलेबस क्या रहेगा, वो सारा डिस्कशन जो है वो इस वीडियो में करने वाले हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, और जैसा जैसा मैं बता रहा हूँ अगर आप लोगों को देखना हो तो वैसा आप देख सकते हो। तो देखिए, आपको गूगल में अगर CSEB लिखना है तो आपको ये रिक्रूटमेंट वाली साइट जो है वो इसकी दिख जाएगी। तो इस पर आप क्लिक करते ही आप जो है वो देखिए एडवर्टाइजमेंट वाले जो है वो पेज पर आ जाएंगे। ठीक है, तो एडवर्टाइजमेंट वाले पेज पर जो है तो देखिए Chhattisgarh state power holding company limited, ठीक है, यहाँ पर आप जैसे ही आ जाएंगे तो यहाँ पर देखिए डाटा एंट्री ऑपरेटर विज्ञापन एडवर्टाइजमेंट, तो इसको आप क्लिक करोगे तो इसका जो है विज्ञापन जो है वो आपके सामने आ जाएगा इस प्रकार से। ठीक है, तो इस प्रकार से जो विज्ञापन आ जाएगा तो आप इसमें अच्छे से इसको जो है वो देख सकते हैं। ठीक, मैं आपको सारा डिटेल जो है वो अभी बताने वाला हूं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि आप खुद भी कैसे चेक कर सकते हैं। ठीक है, उसी प्रकार यदि आपको जेई जूनियर इंजीनियर जो है वो उसका एडवर्टाइजमेंट देखना है तो आप उसके नीचे वाले पर क्लिक करेंगे तो आपको जेई का जो है वो एडवर्टाइजमेंट इस प्रकार से जो है वो दिखाई देगा। ठीक है, अब जो है ये तो मैंने आप लोगों को देखना बता दिया कि आप किस साई-, किस तरीके से जाकर जो है वो अपने से खुद से भी देख सकते हैं। इसके जो दोनों के दोनों पीडीएफ हैं ये वाले, ये आपको टेलीग्राम के bhargava classes चैनल में मिल जाएंगे, मतलब bhargava classes के टेलीग्राम ग्रुप में जो आप वहां पर जो है वो देख लीजिएगा। ठीक है, वहां पर मैं इनको दोनों को डाल दूंगा, यदि आप खुद देखना चाहते हैं तो यहां से आकर आप देख सकते हैं। ठीक, अब चलिए बात करते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर की। तो सबसे पहले देखिए ये जो विज्ञापन है डाटा एंट्री ऑपरेटर का है, ये NOTIFICATION डाटा एंट्री ऑपरेटर का है, तो इसको जो है वो अच्छे से देख लेते हैं। देखिए इसके अंदर में जो जो चीजें जो इंपॉर्टेंट है वो सारी चीजें जो है वो देखेंगे। ठीक है, जैसे कि इसमें जो है विज्ञापन देखते हैं, देखिए तो देखिए यहां पर जो है वो आप दिनांक 29/9/2021 समय 12 बजे से ऑनलाइन आवेदन जो है वो आमंत्रित किए जाएंगे। तो वहीं पर जहां मैंने आप लोगों को बताया वहीं से जाकर आप जो है इसका फॉर्म जो है ऑनलाइन भर पाएंगे। तो कब से भरेंगे, तो वो ये एक इंपॉर्टेंट डेट हो गया 29/9/2021। ठीक है, तो इसको आप जो है वो अच्छे से याद रखिएगा ऑनलाइन एप्लीकेशन को। देखिए थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं अच्छे से। ठीक है, अब देखिए पदों का जो इसके अंदर विवरण दिया गया है वो देखिए अच्छे से। तो देखिए ट्रांसमिशन कंपनी में डाटा एंट्री ऑपरेटर के बैकलॉग पद सहित रिक्त पदों का प्रवर्ग वार जो है वो विवरण यहाँ पर दिया गया है। तो अनारक्षित के लिए जो दिया गया देखिए 24 पोस्ट है यहाँ पर, अनुसूचित जाति के लिए जो है वो 6 पोस्ट है, अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पर 8 पोस्ट है, अन्य पिछड़ा के लिए यहाँ पर कितना है 12 पोस्ट है। कुल योग जो है वो कितने पोस्ट है 50 पोस्ट का है। ठीक है, ये किसके लिए है, ट्रांसमिशन कंपनी में डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए। ठीक है, तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब देखिए डिस्ट्रीब्यूशन के अंतर्गत में जगदलपुर क्षेत्र में डाटा एंट्री ऑपरेटर के बैकलॉग पद सहित रिक्त पदों का प्रवर्ग वार विवरण जो है, देखिए ये सिर्फ जगदलपुर क्षेत्र के लिए दिया गया है। तो अनारक्षित देखिए यहाँ पर जगदलपुर क्षेत्र में कितना है, तो यहाँ पर देखिए अनारक्षित है ग्यारह, ठीक है, अनुसूचित जाति के लिए दो है, अनुसूचित जनजाति के लिए छियालीस है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए नौ है, कुल जो है वो 68 पद है जगदलपुर क्षेत्र में डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए अंबिकापुर क्षेत्र में जो है वो यहाँ पर डाटा एंट्री ऑपरेटर के बैकलॉग सहित कितने पद है, तो यहाँ पर 12 अनारक्षित के लिए है, अनुसूचित जाति के लिए दो है, अनुसूचित जनजाति के लिए चार है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए छह है, कुल मिलाकर चौवालीस है यहाँ पर। ये किसके क्षेत्र के लिए है, तो अंबिकापुर क्षेत्र के लिए है, ठीक है, जहां से आप भरेंगे वहां पर आप देख लीजिएगा, ठीक। उसके बाद आइए यहाँ पर देखिए बात करते हैं अंतर्गत रायपुर, बिलासपुर, रायगढ़, दुर्ग, राजनांदगांव क्षेत्र के लिए। यहाँ पर जो है वो कुल अनारक्षित 124 पोस्ट है, अनुसूचित जाति के लिए 35 पोस्ट है, अनुसूचित जनजाति के लिए सैंतालीस है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए जो है वो बत्तीस है, कुल योग जो है वो दो सौ अड़तीस है। देखिए ये सबसे ज्यादा पोस्ट है यहाँ पर इन क्षेत्रों में, रायपुर, बिलासपुर, रायगढ़, दुर्ग, राजनांदगांव में, ठीक है, डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए। तो आप यहाँ से जो है वो अच्छे से जो है वो उसको फॉर्म भर सकते हैं, पोस्ट अच्छे हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या है, मूल निवासी प्रमाण पत्र। तो ट्रांसमिशन कंपनी में डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद हेतु राज्य के जिले का मूल निवासी होना अनिवार्य है। तो आप जिस जिले से भरेंगे वहां याद रखिएगा आपको जो है वो प्रमाण पत्र लगेगा मूल निवास का। डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के जगदलपुर क्षेत्र में डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद हेतु राज्य के बस्तर संभाग के अंतर्गत जिले का मुख्य निवासी मूल निवासी होना जरूरी है। तो देखिए यहाँ पर जो है जगदलपुर क्षेत्र के लिए बस्तर संभाग का मूल निवासी होना जरूरी है। तो ये सारे जो प्रमाण पत्र आपके पास होंगे तभी आप पर्टिकुलर क्षेत्र वाइज जो है वो भर पाएंगे। डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी में अंबिकापुर क्षेत्र में डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद हेतु राज्य के सरगुजा संभाग के अंतर्गत जिले का मूल निवासी होना अनिवार्य है। तो ये देखिए जितने भी पद आप भरेंगे तो यहां से अच्छे से पढ़ने के बाद में भरिएगा। डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, रायगढ़ क्षेत्र में डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद हेतु छत्तीसगढ़ राज्य के मूल निवासी का होना आवश्यक है। तो जो छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवास प्रमाण पत्र यदि आपके पास में है तो आप भर सकते हो रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग, राजनांदगांव और रायगढ़, ठीक है। तो यहाँ के लिए आप जो है वो सिर्फ आपको छत्तीसगढ़ का मूल निवास पत्र चाहिए, ठीक है, प्रमाण पत्र। लेकिन यदि आप अंबिकापुर क्षेत्र के लिए भरेंगे तो आपको सरगुजा संभाग का चाहिए, जगदलपुर क्षेत्र के लिए भरेंगे तो आपको बस्तर संभाग का जो अलग से जो एक मूल निवास प्रमाण पत्र बनता है वो चाहिए, ठीक है। तो ये यहाँ पर याद रखिएगा। डाटा एंट्री ऑपरेटर पद का दायित्व, तो देखिए यहाँ पर दायित्व में देखिए एमएस वर्ड आना चाहिए आपको, एमएस एक्सेल आना चाहिए, पावर पॉइंट आना चाहिए, ठीक है, इंटरनेट से संबंधित जितने भी कार्य हैं वो सारा कुछ जो है वो आपको आना चाहिए, तभी डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आप एलिजिबल है, समझिए। स्टाइपेंड जो है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद के लिए देखिए यहाँ पर जो है वो सैलरी इसका दिया गया है, तो ये आप देख लीजिएगा।
यहाँ पर क्या होता है देखिए, अब विधि अनुसार क्या कर दिया गया कि प्रथम वर्ष में इतने ही दिया जाएगा सत्तर प्रतिशत सैलरी का, द्वितीय वर्ष में अस्सी प्रतिशत और तृतीय वर्ष में नब्बे प्रतिशत। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। जब सेलेक्ट हो जाएँगे उसके बाद का ये प्रोसेस सा, सारा। आयु सीमा देखिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है आयु सीमा। तो आयु सीमा की जो गणना होगी वो एक एक दो हजार इक्कीस के आधार पर मानकर की जाएगी, ठीक है। तो न्यूनतम आयु सीमा जो है वो 18 वर्ष है यहाँ पर, ठीक है। अधिकतम आयु सीमा देखिए तो अनारक्षित पुरुष, महिला और दिव्यांग के लिए, जो अनारक्षित जनरल कैटेगरी में है उनके लिए 40 वर्ष है, ठीक है। अनुसूचित जाति, पुरुष, महिला, दिव्यांग के लिए 45 वर्ष है, ये अच्छे से देखिएगा यहाँ पर एज। अनुसूचित जनजाति, पुरुष, महिला, दिव्यांग के लिए 45 वर्ष, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए पुरुष, महिला, दिव्यांग के लिए 45 वर्ष। तो सिर्फ जनरल के लिए यहाँ पर देखिए जो है, सॉरी यहाँ पर देखिए जनरल के लिए जो है वो 40 है और बाकी सभी के लिए जो है वो 45 वर्ष है एज में छूट देने के बाद में, ठीक है। परंतु किसी उम्मीदवार को किसी भी एक से अधिक आधार पर छूट का लाभ दिए जाने के उपरांत अधिकतम आयु सीमा जो है वो 45 वर्ष से अधिक नहीं रखी गई है। तो जो भी 45 तक है वहीं तक जो है वो एज जो है वो रखा गया है, इसके आगे कोई भी छूट के बाद भी एज नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसमें देखिए भूतपूर्व सैनिकों को आयु सीमा में नियमानुसार छूट दी जाएगी, जिसके अंतर्गत दिनांक एक एक दो हजार इक्कीस की स्थिति में भूतपूर्व सैनिक सैनिक उम्मीदवार की आयु में उसके द्वारा पहल की गई संपूर्ण, देखिए ये सारा कुछ देखिए देख लीजिएगा यहाँ पर उच्चतम आयु में छूट दी जाएगी वाला, ठीक। शैक्षणिक योग्यता देख लीजिए तो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए उम्मीदवार द्वारा डाटा एंट्री ऑपरेटर पद की अधोकिक शैक्षणिक अर्हताओं को ऑनलाइन आवेदन के अंतिम दिनांक तक पूर्ण करना अनिवार्य है। तो जब तक आप जो है वो ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे और उसका अंतिम डेट जब तक होगा तब तक आपकी योग्यता जो है वो पूर्ण हो जानी चाहिए, ठीक है। तो यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से न्यूनतम द्वितीय श्रेणी में स्नातक डिग्री उत्तीर्ण एवं किसी भी मान्यता प्राप्त संस्था से डाटा एंट्री ऑपरेटर या प्रोग्रामिंग में एक वर्षीय डिप्लोमा का प्रमाण पत्र, ये जरूरी है। देखिए ये याद रखिएगा कि डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए प्रोग्रामिंग में एक वर्षीय डिप्लोमा का प्रमाण पत्र जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। <coughs> सॉरी, कंप्यूटर में अंग्रेजी एवं हिंदी में 5000 की डिप्रेशन प्रति घंटा जो स्पीड होती है वो 5000 की होनी चाहिए, ये भी आपको याद रखना है, ठीक। पावर कंपनी के पत्र क्रमांक इतने के अनुसार उपरोक्त शैक्षणिक योग्यता में कंप्यूटर संबंधित मान्य अर्हता निम्नानुसार है। तो ऐसे आवेदक जो यूजीसी से मान्यता प्राप्त संस्था से B computer science, information technology, BSc computer science, information technology, BCA में न्यूनतम द्वितीय श्रेणी में स्नातक हो, अथवा देखिए ये लोग भी भर सकते हैं ना डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, याद रखिएगा, ठीक है। अथवा न्यून द्वितीय श्रेणी में स्नातक के साथ साथ MSc computer science, information technology, MSc स्नातकोत्तर, उन्हें कंप्यूटर संबंधी योग्यता के लिए पृथक से अन्य प्रमाण पत्र यथा डीसीए, पीजीडीसीए प्रस्तुत करना आवश्यक नहीं होगा। तो जिन लोगों ने जो है वो कंप्यूटर से या बी किया हुआ है कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या बी बीसीए किया हुआ है, ठीक है, बीएससी किया हुआ है कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या बीसीए में न्यूनतम द्वितीय श्रेणी में स्नातक है, ये लोग सभी लोग जो है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो है वो पद के लिए जो है आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए सेकंड पॉइंट में क्या दिया है, तो ऐसे आवेदक आवेदिकाएं जो उपरोक्त एक में से भिन्न पाठ्यक्रम से न्यूनतम द्वितीय श्रेणी में स्नातक, उन्हें कंप्यूटर संबंधी योग्यता के लिए यूजीसी से मान्यता प्राप्त संस्था से निम्नलिखित पाठ्यक्रमों में किसी एक पाठ्यक्रम में उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। बाकी लोग कैसे भर सकते हैं, तो computer science, information technology, modern office management में त्रिवर्षीय डिप्लोमा अथवा डीसीए में एक वर्षीय डिप्लोमा, ठीक है, या आईटीआई से computer operator and programming assistant, व्यवसाय में एक वर्षीय कोर्स अथवा पीजीडीसीए, ठीक है। देखिए इतनी जो है यहाँ पर जो है वो इतने लोग जो है वो भर सकते हैं। पीजीडीसीए कंप्यूटर से कोई आपने डिप्लोमा किया है, इंजीनियरिंग किया है हुआ है आपने, ठीक है, कंप्यूटर से या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से, या बीएससी किया हुआ है कंप्यूटर से, तो ऐसे लोग, या पीजीडीसीए किया हुआ है, ठीक है, ये सारे लोग जो है वो इसको भर सकते हैं, या आईटीआई किया हुआ हो computer operator and program assistant से, तो ये सारे लोग जो है वो इस फॉर्म को, डाटा एंट्री ऑपरेटर वाले फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। उम्मीदवारों को शैक्षणिक योग्यता व अर्हता के मापदंड ऑनलाइन जो है वो हेतु निर्धारित अंतिम दिनांक तक पूर्ण करना अनिवार्य है। मतलब कि जब भी आप इस फॉर्म को भरेंगे तब तक आपकी योग्यता जो है या शैक्षणिक योग्यता जो है अंतिम डेट तक जो है वो पूरी हो जानी चाहिए, ठीक है, तभी आप इसको भर पाएंगे। आरक्षण का आप देख लीजिएगा यहाँ पर, भूतपूर्व महिला, दिव्यांगजन, इनका सबका, ठीक है। डाटा एंट्री ऑपरेटर पद हेतु विभागीय उम्मीदवार कोई पद पर आरक्षित नहीं हो, ठीक है, ये सारा कुछ जो है वो देख लीजिएगा, जो इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पर हम देख लेते हैं, ठीक है। देखिए आवेदन के लिए आपको इस साइट पर जाना है जो कि मैंने आपको बता दिया है, www.cspc.co.in। यहाँ पर जो है वो ऑनलाइन जो है वो आप आवेदन कर पाएंगे। आवेदन शुल्क देखिए, शुल्क देखिए तो देखिए यहाँ पर अनारक्षित एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों को सात सौ रुपए और अनुसूचित जाति जनजाति के उम्मीदवारों को पांच सौ रुपए। तो ये देख लीजिएगा यहाँ पर उनतीस तारीख से फॉर्म जो है वो फिल होंगे, ये जो है वो आपको भुगतान करना पड़ेगा। आवेदन जो है देखिए ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत करने का अंतिम दिनांक जो है वो 28/10/2021 है। तो ये डेट को हमेशा याद रखिएगा, 29 से लेकर 28 तक आपको टाइम दिया जाएगा, ठीक है, तो याद रखिएगा इनको। अब देखिए चयन की प्रक्रिया में क्या क्या है, तो देखिए चयन में प्रतियोगी परीक्षा में डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों के लिए प्राप्त ऑनलाइन आवेदन आवेदनों के आधार पर उम्मीदवारों की ऑनलाइन प्रतियोगी परीक्षा, जिसको हम कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कहते हैं, सीबीटी, आयोजित की जाएगी। प्रतियोगी परीक्षा के प्रश्न वैकल्पिक होंगे, मतलब कि एमसीक्यू होंगे, हिंदी एवं अंग्रेजी भाषा दोनों में होंगे, ठीक है, अनुवाद जो है वो दोनों में होंगे। प्रतियोगी परीक्षा दो घंटे की होगी, जिसमें वस्तुनिष्ठ प्रकार के सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, सौ प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न के बहुविकल्पीय उत्तर होंगे, जिसमें से एक विकल्प सही होगा। प्रत्येक सही विकल्प के लिए एक अंक निर्धारित किया गया है और गलत के लिए एक बटा चार अंक की जो है वो कटौती की जाएगी। तो याद रखिएगा माइनस मार्किंग है एक बटा चार, ठीक है, सारा चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक।
देखिए, अब यहाँ पर सिलेबस में क्या है, तो देखिए सिलेबस में सबसे पहला जो है वो सामान्य ज्ञान है, 25 अंक का जो है वो सामान्य ज्ञान आएगा। सामान्य कंप्यूटर जो है वो 15 अंक का आएगा, ठीक है। कंप्यूटर के लिए यदि आप लोगों को पढ़ना है तो आप कंप्यूटर के लिए जो है वो हमारी ई बुक जो है वो ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा और बहुत ही शॉर्ट में जो है वो डिटेल में सारा कुछ दिया गया है। उसी प्रकार सामान्य मानसिक योग्यता जिसको हम रीजनिंग कहते हैं वो आएगा 15 नंबर का। सामान्य गणित जो है वो 15 नंबर का आएगा। सामान्य हिंदी व्याकरण जो है वो 20 नंबर का आएगा। तो देखिए हिंदी व्याकरण का भी एक जो है वो हमने पीडीएफ बना के रखा हुआ है, वो टेलीग्राम में आपको लिंक मिल जाएगा। ये दोनों पीडीएफ जो है वो आप जरूर ले लीजिएगा, कंप्यूटर का और हिंदी का, क्योंकि देखिए बेसिक पूछा जाएगा तो बेसिक जो है वो कॉन्सेप्ट आपका यहाँ से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और सामान्य अंग्रेजी व्याकरण जो है वो 10 अंक का जो है वो पूछा जाएगा, ठीक। तो ये जो है इसका सिलेबस है, 100 नंबर का जो है प्रश्न पत्र होगा आपका, और इस प्रकार से जो है वो आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। सामान्य ज्ञान, कंप्यूटर ज्ञान, मानसिक योग्यता, सामान्य गणित है, ज्यादा कुछ नहीं पूछा जाएगा, सामान्य हिंदी व्याकरण है और सामान्य अंग्रेजी व्याकरण है, ठीक है। तो इसमें जो है वो आपसे जो है वो पूछा जाएगा। अगले चरण हेतु प्रतियोगी परीक्षा के कुल 100 अंक में से अनारक्षित व अन्य पिछड़ा वर्ग प्रवर्ग के न्यूनतम 40% एवं अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के प्रवर्ग के उम्मीदवार को न्यूनतम 30% आकारी अंक प्राप्त करना आवश्यक होगा, ठीक है। देखिए जनरल के लिए 40% है और बाकी के लिए क्या है जो है जनरल और ओबीसी के लिए 40% पास करने के लिए जरूरी है और 30% जो है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए, मतलब इतने नंबर तो आपको लाना ही लाना है तभी आप पास कहलाओगे, ठीक है। उसके बाद बाकी तो मेरिट लिस्ट बनेगा। कौशल परीक्षा में क्या होगा, तो प्रतियोगी परीक्षा में सफल उम्मीदवारों की विज्ञापित पदों के अनुसार 4 पृथक पृथक प्रावीण्य सूची निर्मित की जाएगी और प्रावीण्य सूची से विज्ञापित पदों के प्रवर्गवार संख्या के 5 गुना उम्मीदवारों को कौशल परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। कौशल परीक्षा निम्नानुसार होगी। देखिए यहाँ पर जितने भी उम्मीदवार जो है, जितने पोस्ट निकले हुए हैं उसके 5 गुना उम्मीदवार को जो है वो कौशल परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। और कौशल परीक्षा में क्या होगा तो वो देख लीजिए। तो इसमें कंप्यूटर में अंग्रेजी में 5000 डिप्रेशन की प्रति घंटे की जो है वो गति से परीक्षा की जाएगी। इसमें 50 अंक आपको दिए जाएंगे। जब आप टाइपिंग करते हैं ना, इंग्लिश टाइपिंग, ठीक है, तो वो प्रति घंटा स्पीड जो है वो आपके 5000 की होनी चाहिए और यहाँ पर 50 अंक उसके लिए दिए जाएंगे, ठीक है। उसी प्रकार कंप्यूटर में हिंदी जो है वो 5000 की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति से परीक्षा ली जाएगी, इसमें भी आपको 50 अंक दिए जाएंगे। तो ये दोनों आपको जरूरी होना चाहिए, मस्ट, हिंदी और अंग्रेजी जो है। अंग्रेजी एवं हिंदी भाषा के उक्त कौशल परीक्षा में पृथक पृथक उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। देखिए अब यहाँ पर जो है वो पृथक पृथक उत्तीर्ण होना अनिवार्य है, मतलब कि 50-50 में से आपको 30-30 नंबर जो है वो लाना जरूरी है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। अंग्रेजी एवं हिंदी भाषा की कंप्यूटर कौशल परीक्षा में उत्तीर्ण उम्मीदवारों की प्रतियोगी परीक्षा, प्रतियोगी एवं कौशल परीक्षा में प्राप्त अंकों के योग के आधार पर विज्ञापित पदों के अनुसार 4 पृथक पृथक प्रावीण्य सूची निर्मित की जाएगी पोस्ट के अनुसार, ठीक है। और इसमें से 3 गुना लोगों को जो है वो दस्तावेज के लिए जो है वो सत्यापन के लिए बुलाया जाएगा। तो जितने भी पोस्ट होंगे इसमें से छट के आएंगे उनके 3 गुना को बुलाया जाएगा। दस्तावेज सत्यापन जो है वो सारा कुछ होगा। आरक्षण जो है वो रोस्टर के हिसाब से दिया जाएगा, ठीक है। ये सब सारा कुछ तो आगे का बात है, उसको सुनिश्चित कर लीजिएगा, ठीक। डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद पर चयनित उम्मीदवारों की नियुक्ति परीक्षा विधि पर की जाएगी। परिवीक्षा पर नियुक्त परि, परिवीक्षार्थी द्वारा पावर कंपनी के साथ चार साल के लिए अनुबंध स्था जो है वो निष्पादित किया जाएगा। मतलब कि आपको बॉन्ड साइन करना पड़ेगा। यदि आप चयन हो जाएंगे तो आपको बॉन्ड साइन करना पड़ेगा चार साल के लिए। इसमें आपको एक लाख रुपए जो है वो क्या करना पड़ेगा, बॉन्ड साइन करते समय जो है वो देना पड़ेगा, ठीक है। यदि आप सेलेक्ट हो जाएंगे, आपकी जॉब लग जाएगी, तो आपको बॉन्ड साइन करना पड़ेगा चार साल के लिए। तो ये बातों को जो है वो अच्छे से ध्यान रखिएगा फॉर्म फिल करने से पहले कि आपको बॉन्ड साइन करना पड़ेगा, एक लाख रुपए जमा करना पड़ेगा। अनुबंध अवधि समाप्त के पश्चात सुरक्षा निधि वापस कर दी जाएगी। बॉन्ड का जब भी पीरियड आपका समाप्त हो जाएगा तो आपको जितने आपने पैसे जमा किए एक लाख रुपए वो वापस कर दिए जाएंगे, ठीक है। अन्य शर्तें जो है वो बाकी तो इसमें इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी आप पढ़ लीजिएगा। जितना इंपॉर्टेंट चीज इसमें दिया गया था वो सारा मैंने जो आपको बता दिया, ठीक है। तो ये हो गया आपका जो है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जितना भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज था। खासकर तो ये सिलेबस को देख लीजिएगा, ये कंप्यूटर और ये हिंदी का जो है पीडीएफ जरूर लीजिएगा। लिंक जो है वो आपको bhargava class के टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो है कंप्यूटर और हिंदी, ठीक है। बाकी सामान्य गणित, अब हमारे कितने सारे वीडियो, इतने सारे वीडियो है कि आप उनको देख लेंगे तो आपका जो सामान्य गणित है और जो रीजनिंग का पार्ट है वो भी कवर हो जाएगा। हिंदी के जो वीडियोज हैं वो भी अगर आप देख लेंगे तो हिंदी भी आपका कवर हो जाएगा। अंग्रेजी हम नहीं पढ़ाते हैं। बाकी सामान्य ज्ञान और कंप्यूटर का ज्ञान, कंप्यूटर के भी बहुत सारे वीडियोस हैं और कंप्यूटर का तो ये वाला बुक से जो आप, आप सारा कवर कर लेंगे। तो इतना ही सिलेबस है, ज्यादा सिलेबस नहीं है, आराम से आप इसको जो है वो कर पाएंगे, ठीक है। तो ये तो था आपके जो है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर का सारा कुछ, जितना भी कुछ है ये पीडीएफ जो है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में भी मिल जाएगा यदि आप इसको देखना चाहेंगे। उसके बाद आ जाते हैं जेई वाले में, ठीक है। तो देखिए जेई वाले में आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये NOTIFICATION जो है वो इंग्लिश में ही आया हुआ है वहां पर, ठीक है। तो इंग्लिश में ही आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा इसको, ठीक, क्योंकि ये हिंदी में नहीं दिया गया है वहां पर, ये इंग्लिश में ही वहां पर दिया गया है, ठीक है। तो देखिए starting date of submitting for application form जो है वो आपका उनतीस नौ से जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद में एंड जो है वो अट्ठाईस दस है, ठीक है। तो ये दो दोनों डेट है, इनको याद रखना है आपको कि आपके जो डेट है वो आपको अच्छे से याद रखना है। ये जेई के लिए है, ठीक है। थोड़ा और इसको बड़ा करके आपको दिखा देते हैं। देखिए अब यहाँ पर पोस्ट जो है वो ब्रांच वाइज है, पोस्ट कोड याद रखना है आपको। जैसे कि यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के लिए दिया गया पोस्ट कोड है जीरो वन। तो देखिए यहाँ पर CSPDCL के लिए एक सौ पंद्रह पोस्ट है जनरल के लिए, ओबीसी के लिए ग्यारह पोस्ट है, एससी के लिए सत्रह पोस्ट है, एसटी के लिए तीस पोस्ट है, टोटल वन सेवेंटी थ्री पोस्ट है। तो देखिए पोस्ट आप समझ गए हैं कि आपको कैसे डिवाइड किया गया है। जैसे कि C S PGCL के लिए अंदर में इलेक्ट्रिकल के लिए जो है वो देखिए यहाँ पर तेईस पोस्ट है जनरल के लिए। तो देखिए इस प्रकार जो है वो पोस्ट का डिवीजन जो है वो किया गया है चारों डिपार्टमेंट में। CSPTCL के लिए देखिए यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के लिए पांच पोस्ट है, तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिकल के लिए ही पोस्ट जो है वो निकले हुए हैं, समझ लीजिए, ठीक है। उसी प्रकार चौथा पोस्ट जो है वो डिपार्टमेंट जो है वो वहां पर सिविल के लिए अट्ठाईस पोस्ट है, ठीक है। तो देखिए पोस्ट को जो है वो थोड़ा अच्छे ध्यान से देख लीजिएगा। उसके बाद number of vacancy change for direction of, तो ये सारा कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। कैंडिडेट जो है वो जूनियर इंजीनियर के लिए mechanical, electrical, electronics, computer science, information technology and civil, ठीक है, ये ब्रांच जो है वो दिया गया है, ठीक। उसके बाद तो सारा कुछ वही है। देखिए यहाँ पर जो है वो मिनिमम जो क्वालिफिकेशन वो दिया है पोस्ट और ब्रांच के हिसाब से। देखिए इलेक्ट्रिकल के लिए क्या दिया गया है, जीरो वन जिसका पोस्ट कोड है, तीन साल का डिप्लोमा करना है, आप डिप्लोमा होना चाहिए आपको इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है। उसी प्रकार electrical and instrumentation engineering from any government recognise institute, ठीक है। तो या तीन साल का डिप्लोमा या इंजीनियरिंग आपका जरूरी है। उसी प्रकार इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी के लिए तीन साल जो है वो डिप्लोमा आप, आपका होना चाहिए, डिग्री होना चाहिए। कंप्यूटर साइंस के लिए भी उसी प्रकार है, तीन साल का डिप्लोमा या इंजीनियरिंग वाले भर सकते हैं। मैकेनिकल के लिए उसी प्रकार है, डिप्लोमा और इंजीनियरिंग वाले जो है वो भर सकते हैं। आपको मालूम है कि जेई के पोस्ट जो है वो डिप्लोमा और इंजीनियरिंग वाले दोनों जो है वो भर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है उसका क्वालिफिकेशन है, ये तो आप सभी को मालूम ही होगा, ठीक। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट है उसको देख लेते हैं, ठीक है। उसी प्रकार देखिए यहाँ पर भी वही है, सैलरी जो है वो दिया गया है। यहाँ पर देखिए सैलरी का जो है वो दे दिया गया है। फर्स्ट ईयर में आपको इतना मिलेगा, सेकंड ईयर में इतना मिलेगा, थर्ड ईयर में इतना मिलेगा। ये तो आप जब पोस्ट हो जाएगा तब आप देखेंगे। एज जो है देखिए, देख लीजिए, तो एज का जो मिनिमम जो है वो, तो देखिए यहाँ पर जो है वो एज जो है वो उन्नीस ईयर जो है वो मिनिमम है, ठीक है। और जो है फिर उसके बाद मैक्सिमम एज कितना है, तो जनरल के लिए जो है वो चालीस ईयर है, ठीक है। उसके बाद में पैंतालीस ईयर है ओबीसी, एससी, एसटी के लिए, ठीक। तो आप यहाँ पर समझ गए होंगे जनरल के लिए चालीस साल है, डोमिसाइल होना चाहिए आपके पास में छत्तीसगढ़ का, ठीक। पैंतालीस साल से ऊपर वाले अप्लाई नहीं कर पाएंगे, बाकी तो रिजर्वेशन का दिया गया है। जो इंपॉर्टेंट होगा जेई के पोस्ट के लिए वो मैं आपको बता दे रहा हूं खाली, बाकी तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। देखिए फीस देख लीजिए, यहाँ पर आप जब फॉर्म भरेंगे तो जेई के लिए जो फीस है वो ओबीसी और जनरल के लिए एक हजार रुपए है, एससी एसटी वालों के लिए जो है वो सात सौ रुपए है, ठीक है। याद रखिएगा ये जो है फीस आपको देना है फॉर्म भरते समय एक हजार रुपए जनरल और ओबीसी वालों को और एससी एसटी वालों को जो है वो सात सौ रुपए देना है, ठीक। देखिए अब सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तो इसके अंदर में भी जो है वो दो घंटे का ड्यूरेशन होगा सीबीटी, मतलब कि जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। इसके अंदर भी सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, मतलब कि एमसीक्यू बेस्ड होंगे, जिसके अंदर में पार्ट वन में होगा अस्सी क्वेश्चन जो होगा आपके प्रोफेशनल, मतलब कि आपने जो डिग्री की हुई है उससे जो है वो अस्सी प्रश्न आएंगे, बीस प्रश्न जो है वो आपसे जनरल नॉलेज के या जनरल अवेयरनेस के जो वो या रीजनिंग के पूछे जाएंगे, ठीक है। तो जनरल अवेयरनेस एंड रीजनिंग यहां पर दिया गया है। तो सेकंड पार्ट में बीस नंबर के क्वेश्चन जो होंगे और फर्स्ट पार्ट में आपके जो है वो आपने जिससे भी, जिस स्ट्रीम से भी जो है इंजीनियरिंग किया हो, डिप्लोमा किया हो, उससे पूछा जाएगा, ठीक है। तो 80 नंबर का ये हो गया और जो 20 नंबर का है वो जनरल अवेयरनेस रीजनिंग जो है वो पूछा जाएगा, ठीक है। इसमें भी देखिए तीन गुना लोगों को जो है वो बुलाया जाएगा सीबीटी में जो पास हो जाएंगे उनको, ठीक। और यहां पर भी मिनिमम क्वालिफिकेशन के लिए जो है वो 40% जो है वो जनरल ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए 30% अनिवार्य ही है, मतलब वो क्राइटेरिया ही रख दिया गया है कि उसके ऊपर वालों को ही सिर्फ जो है वो जब मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी तो उसके ऊपर वालों से ही जो है वो बुलाया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर भी देखिए रॉन्ग क्वेश्चन के लिए एक बटा चार नंबर जो है वो काटा जाएगा, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। देखिए कंडक्ट कहां कहां पर होगा जो आपका टेस्ट है, तो रायपुर में, बिलासपुर में, भिलाई में, दुर्ग में, any other place and decide, ये बाकी तो डिसाइड करेंगे, ठीक है। तो इतना कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है। अप्लाई करने का मैंने आपको बता दिया कि आप कहां पर जाकर अप्लाई कर सकते हो, तो यहां पर जाकर इस साइट से जाकर आप जो है वो अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। और इसके अंदर में बाकी तो कुछ ऐसा दिया नहीं है जिसको आपको बताया जाए, बाकी तो आप समझदार हैं जो इंजीनियरिंग किए हुए हैं, डिप्लोमा किए हुए हैं, बाकी तो आप इसको पढ़ लिखेंगे, ठीक है। कोई ऐसा सिलेबस दिया नहीं। हाँ, यहाँ पर भी जो आपको एक चीज और याद रखिएगा, जैसे आपको डाटा एंट्री ऑपरेटर में बॉन्ड साइन करना है, उसी प्रकार बॉन्ड अमाउंट यहाँ पर भी साइन करना है चार साल के लिए। यहाँ पर जो है वो एक लाख पचहत्तर हजार आप जब सेलेक्ट हो जाएंगे तो आपको बॉन्ड साइन करना पड़ेगा चार साल के लिए। ये बॉन्ड वाला जो है वो अच्छे से पढ़ लीजिएगा, बाद में क्या सेलेक्ट हो जाते हैं उसके बाद में आप पैसे अरेंज नहीं कर पाते हैं, फिर आपको मालूम नहीं होता है बॉन्ड साइन करना होता है चार साल के लिए। तो ये सब चीज जो है यहाँ पर अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पर भी जो है चार साल का जो है बॉन्ड साइन करना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ये सारा कुछ जो है वो देख कर ही जाइएगा और भरिएगा फॉर्म। तो ये दोनों जो है वो मैं आप लोगों को जो है वो प्रोवाइड करा दूंगा जो है टेलीग्राम ग्रुप में, दोनों आप पीडीएफ वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक। और कोई भी डाउट होता है तो आप जो है वो पूछ सकते हैं, जो जो भी आपको इसमें समस्या आ रही हो। देखिए सिलेबस के लिए देखिए यहाँ पर ऐसा कुछ दिया नहीं गया है कि पर्टिकुलर सब्जेक्ट ऐसा ऐसा मतलब, ठीक है। तो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए तो मैंने सारा चीज आपको बता दिया कि सामान्य ज्ञान, हिंदी, कंप्यूटर, ठीक है, अंग्रेजी या रीजनिंग, मैथ्स, ये सारा कुछ जो है वो पूछा जाएगा। और बहुत ही बेसिक लेवल का जो है इसके अंदर में तो पूछा जाएगा। बाकी जो जो आपको क्वालिफिकेशन है तो क्वालिफिकेशन को थोड़ा अच्छे से, शैक्षणिक योग्यता को अच्छे से पढ़ लीजिएगा कि आपने क्या किया है क्या नहीं किया। और नहीं समझ में आता तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ लीजिएगा, टाइम मिलेगा तो आपको जो है वो बता दिया जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।